दोस्तो आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं हातियों के बारे में 15 एसे रोचक्त जो सायद आप नहीं जानते होंगे तो चलिए देर ना करते हो शुरू करते हैं आज की वीडियो आपको पता ही होगा हाति की दिन बार अपने कान हिलाता रहता है वो इसलिए अपने कान को हिलाता है ताकि सरीर की गर्मी कानों के जरिये बाहर निकलती रहे ये काम हाती के कानों की कोशिकाय करती है यही कारडे की अफरीका के हातियों के कान बहुत बढ़े होते है क्योंकि वहाँ गर्मी जादा पड़ती है फैक्ट रमर सेकेंड हाती को पानी की गंद 4-4.5 किलुमिटर की दूरी से सूंग लेता है हाती बहुत लंबी सांस चलती है वो एक मिट में केबल दो से तीन बार सांस लेते हैं और चोड़ते हैं फैक्ट रमर तर धाती दुनिया का एकलोता ऐसा जानबर है जो अपने भारी सरीर के कारण कूद नहीं सकता और सभी जानबर से अलग इसके गुटने भी चार होते हैं फैक्ट रमर फोर सेर को बले ही जंगल का राजा कहा जाता है लेकिन वो हाती से कभी नहीं लड़ना चाता फैक्ट रमर फाइब हाती कभी भी आपस में नहीं लड़ते अगर किसी जुंड का एक हाती मर जाये तो सारा जुंड अजीब अजीब तरह से गरज कर सूख मनाता है फैक्ट नमर 6 हाती एक बार में अपनी सूड में करीब 8-9 लीटर पानी भर सकता है फैक्ट नमर 7 हाती अपनी सूड से 3.500 किलोग्राम तक का बजन उठा सकता है फैक्ट नमर 8 हाती अपनी सूड से छोटी-छोटी चीजों को उठा सकता है यहाँ तक की फर्ष पर गिरा एक छोटा सा सिका भी उठा सकता है फैक्ट नमर 9 हाती की आँखों की रोशनी कम होती है इसलिए हाती चलते बक्त सूड से नीचे की और फूगता है और हवा जमीन से टकरा कर बापस आती है जिससे उसे आगे की रहा का अंदाजा हो जाता है फेक्ट नमर टेन, मादा हाती चार साल में एक बच्चे को जन्मे देती है इसका गर्वकाल 22 महीने का होता है नव जन्मे हाती की लंबाई लगबग 85 सेंटीमीटर और बजन 115 किलो तक होता है फेक्ट नमर 11 हाती के सरीर का सबसे मुलाय मुझसा उसके कान के पीछे के नूइल होते है इसलिए हातियों को समालने के लिए नूइल के जरिये हातियों को निर्देश देते हैं फेक्ट रमर 12 हातियों का जीवन काल उसतन मनुस्ट की तरही 70-80 साल तक का होता है फेक्ट रमर 13 हाति को चलने की रफ्तार आम तोर पर 6 किलोमेटर प्रते गंटे की होती है इतना बड़ा सरीर होने के बावजूद हाति दिन बरमे करी 15-20 किलोमेटर चल लेते हैं फेक्ट रमर 14 हाति से 3-4 गंटे सोते हैं और भूबी लेट कर नई वलकी खड़े ओकर सोते हैं फेक्ट रमर 15 हाति दिन के 15 गंटे खाने में बिता देते हैं ये एक दिन में लगग 110 किलो तक बोजन खा जाते हैं और उसका से 35 पिजदी ही पच्चा पाते हैं कि मलके द्वारा बहार निकाल जाता है तो दोस्तों एसी ही रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद